रायसेन जिले में इन दिनों अवैध ईट भट्टे का कारोबार जोरों पर है और इन ईट भट्टों की जानकारी न ही प्रशासन को है और न ही जिम्मेदारों को, या यूं कहे जानकारी होने के बाद भी इनके खिलाफ कोई कार्यवाही नहीं हो रही है। रायसेन जिले में इन दिनों अवैध भट्टे का कारोबार जोरों पर चल रहा है। भोपाल से सागर रोड पर बड़ी संख्या में ईंट के भट्टे लगाए गए हैं। यहाँ न कोई जानकारी लेने वाला है, न पूछने वाला है। ईंट भट्टा मालिक अपने तरीके से कार्य कर रहे हैं। न तो खनिज अधिकारी न ही राजस्व विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों ने अवैध रूप से चल रहे इस कारोबार को रोकने के लिए हिम्मत जुटाई है। क्षेत्र में संचालित कई ईंट भट्टे ऐसे हैं जिनके पास न प्रशासन की अनुमति है, न ही खनिज विभाग से लीज ली गई है। यहाँ तक कि पंचायत की अनुमति भी लेना जरूरी नहीं समझा गया। अवैध रूप से चल रहे इन ईंट भट्टों पर बाल मजदूर भी आसानी से देखे जा सकते हैं, जिनकी जानकारी श्रम विभाग के अधिकारियों को भी है, लेकिन कार्यवाही नहीं की जा रही है। जिला मुख्यालय से लगे हुए भोपाल रोड स्थित ग्राम विरलखो, चोपड़ा, सेहतगंज, खरवाई, राजीव नगर, मकोड़िया, नीमखेड़ा, नंद, क्योटी, मानपुर, रतनपुर, बुद्धा, ताजपुर आदि रायसेन तहसील के अंतर्गत आने वाले ग्रामों पर जोरों से अवैध ईंट भट्टे का उत्खनन जारी है। बता दें कि किसी के नाम से अनुमति और व्यापार यहां पर कोई और कर रहा है और ईंट भट्टों के कार्य की अनुमति किसी के पास है और उसका कारोबार कोई और कर रहा है। कार्यवाही करने के लिए आला अधिकारियों के सामने सबसे बड़ी समस्या ये आ रही है कि जब कार्यवाही की बात आती है तो मौके पर ईंट भट्टा मालिक मुकर जाते हैं, जिससे इन पर कार्यवाही नहीं हो पाती। वहीं संबंध में जब जिला कलेक्टर उमाशंकर भार्गव से बात की गई तो उन्होंने राजस्व और खनिज विभाग की संयुक्त टीम गठित कर कार्यवाही करने का आश्वासन दिया है। अब देखना यह है कि इन अवैध ईंट भट्टों पर प्रशासन कितनी सख्त कार्यवाही करता है।
देखिए, अभी बीच में हमने जो अवैध माइनिंग है उसके खिलाफ कार्रवाई कराई थी। इसमें गीतगढ़ में कई जगह जो ईंट के भट्टे थे उनके प्रकरण बनवाए गए हैं। आपके द्वारा ही मेरे संज्ञान में लाया गया। निश्चित रूप से कल ही मैं लेबर डिपार्टमेंट, रेवेन्यू और माइनिंग की एक ज्वाइंट टीम भेज करके उसकी पूरी जांच करा देता हूँ।